हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? स्वागत है आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल yatharth physio में। दोस्तों आज हम देखते हैं backpain के बारे में कि ये backpain क्या होता है और किन किन कारणों कंडीशनों की वजह से ये backpain होता है। तो चलिए देखते हैं causes of back pain। तो इसमें सबसे पहला आता है बैड पोस्चर। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि जो backpain की समस्या है वो आमतौर पर सभी लोगों में पाई जाती है। इसका सबसे बड़ा कारण है बैड पोस्चर, अर्थात बेकार तरीके से बैठना, चलना। जैसा कि आप सभी लोग देखते हैं काफ़ी लोग हैं जो इनकरेक्ट पोजीशन में चलते हैं, जैसे कि आप पिक्चर में देख रहे हैं कि वो मतलब ढीले इनएक्टिव पोजीशन में चलते हैं, जिसकी वजह से वहाँ backpain की समस्याएँ रहती है। तो इसलिए हमेशा एक्टिव करेक्ट पोजीशन में चलना चाहिए। अब देखते हैं जो लोग कंप्यूटर या मोबाइल पर ज़्यादा वर्क करते हैं उनकी जो स्पाइन है वो भी ठीक तरह से एक्टिव पोजीशन में नहीं रहती है, वो इनकरेक्ट पोजीशन में बैठते हैं, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं। तो इसलिए हमेशा एक्टिव पोजीशन में बैठना चाहिए, कंफर्टेबल चेयर का यूज करना चाहिए। अब देखते हैं जो ओबीज मोटे लोग होते हैं, जो उनकी लंबर स्पाइन होती है उस पर प्रेशर पड़ता है, जिसकी वजह से वहाँ भी पेन की समस्याएँ रहती हैं। अब आते हैं backpain के दूसरे कारण पर, एनी इंजरी, मतलब किसी भी प्रकार की कोई इंजरी वगैरह हो जाना, जैसे कि हम कोई मूवमेंट वर्क वगैरह कर रहे हैं तो अचानक से स्प्रेन या स्ट्रेन आ जाना, अर्थात वहाँ कोई मोच, खिंचाव या ऐठन आ जाना, जिसकी वजह से वहाँ पर पेन की समस्याएँ रहती है। ये इसमें क्या होता है, जो लिगामेंट, टेंडन्स और जो मसल्स होती हैं वो इंजर्ड हो जाती है, जिसकी वजह से पेन की समस्याएँ रहती हैं। लिगामेंट वो होता है जो बोन को बोन से कनेक्ट करता है और टेंडन वो होता है जो मसल को बोन से कनेक्ट करता है। अब आता है नियोप्लास्टी। इसमें क्या होता है, जो बोन होती है वो बोन होती है जो अननेसेसरी ग्रोथ करने लग जाती है, जैसे कि ये स्पाइन है, स्पाइन की ये बोन्स हैं, वर्टिब्रल कॉलम्स हैं, ये अननेसेसरी ग्रोथ करने लग जाती है। अब देखते हैं वर्टिब्रल फ्रैक्चर, जिसे कोई भी एक्सीडेंट या दुर्घटना बस जो ये वर्टिब्राज होती है इसमें फ्रैक्चर हो जाता है, जिसकी वजह से नॉर्मली है वो पेन क्रिएट करेगी। अब आते हैं जो किडनी डिसीज़ पेशेंट होते हैं, जिनमें किडनी की कोई बीमारी होती है, उनके भी backpain में समस्याएं रहती हैं। और अब आते हैं जो टीबी ट्यूबरकुलोसिस बीमारी होती है, उसके भी जो पेशेंट होते हैं उन्हें भी सबको backpain की समस्याएँ रहती हैं। तो दोस्तों अब आते हैं backpain का तीसरा कारण, अदर कॉजेज, जिसमें कॉन्जेनाइटल मतलब जन्मजात बीमारियां और अदर जो नॉर्मली बीमारियां वो सारी आती हैं। कॉन्जेनाइटल बीमारियां जिसमें कि वो आता है spinabifida, ये एक जन्मजात बीमारी है। इसमें क्या होता है, जो स्पाइन होती है स्पाइन के बीचों बीच गैप रह जाता है, जिसकी वजह से जो वहाँ की नर्व सप्लाई हो रही है वो सारी बाहर निकल जाती है, एक तरह से गांठ के रूप में वो दिखती है, जिसकी वजह से वो पेन वगैरह क्रिएट करती है।
अब आते हैं एनकिलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस। ये एक प्रकार की ऑटोइम्यून बीमारी होती है। इसमें क्या होता है, जो जॉइंट्स होते हैं, ये वर्टिब्रल कॉलम, ये वर्टिब्रल कॉलम, ये दोनों जॉइंट है, इनमें इन्फ्लामेशन हो जाता है, जिसकी वजह से ये जॉइंट आपस में जुड़ने लग जाते हैं। अब ये आपस में जुड़ेंगे तो कोई भी मूवमेंट वगैरह करेंगे तो वहाँ जकड़न फील होगी, तो जकड़न फील होगी तो वही दर्द वगैरह फील होगा हमें। अब आता है फीसेट ट्रोपिज्म। इसमें क्या होता है, जो स्पाइन होते हैं, स्पाइन के वर्टिब्रल कॉलम्स होते हैं, इनके जो कॉर्नर है, ये कॉर्नर ये कॉर्नर में कोई भी इंजरी वगैरह हो जाती है, जैसे कि ये ग्रोथ करने लग जाते हैं, ताकि कोई मूवमेंट वगैरह करते हैं, ये मूवमेंट होता है तो ये आपस में भिड़ते हैं, भिड़ने के कारण वहाँ पे पेन हमें फील होता है। spinalstenosis, इसमें क्या होता है, जो स्पाइन होती है, स्पाइन के बीचों बीच स्पाइन कैनाल पाई जाती है। ये स्पाइन है, स्पाइन के बीचों बीच स्पाइनल कैनाल, मतलब जैसे कि कैसे समझाऊँ, जैसे कि ये स्पाइन है, स्पाइन के बीचों बीच स्पाइनल कैनाल, इस तरह की कैनाल होती है जिसमें से काफ़ी सारी नर्व हैं, नर्व रूट है, वो गुजरती हैं। अब ये स्पाइनल कैनाल है, अब इसमें से काफ़ी सारी नर्व गुजर रही हैं, तो इस बीमारी में क्या होता है कि ये जो स्पाइन कैनाल है ये नैरो होने लग जाता है, ये नैरो होने लग जाता है, जिसकी वजह से जो वहाँ की नर्व गुजर रही है वो नर्व कंप्रेस होती है, दबती है, और जो नर्व कंप्रेस होती है तो हमें वो पेन क्रिएट, वो नर्व पेन क्रिएट करती है। तो दोस्तों ये थी backpain की सारी कंडीशंस। अगर आपको इनमें से कोई भी कंडीशन बीमारी है तो आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं ताकि मैं उस पर फुल डिटेल में वीडियो ला सकूं। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें एंड इसे वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you guys.